आप अपनी बात को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, आप खुद को अपने को मी टाइम दीजिए और अपने को भी खुश रखिए।
तो वो काफ़ी कॉन्फिडेंस में लो फील करती थी और उनको एक अजीब सी वीकनेस महसूस होती थी। अफेयर चल रहा है और उनके साथ सेक्स हो नहीं पा रहा। इनसॉल्वेबल थी क्योंकि घर वाले साथ देते नहीं थे, वो होम मेकर थी, अपने पति को छोड़ नहीं सकती थी। इंटरपर्सनल थी because पति के साथ रहना भी था और नहीं भी रहना था, अगर नहीं रहना तो बच्चों को पाले कैसे। तो अब ये कई सिचुएशंस ऐसी होती हैं जिनका हमारे पास भी कोई सटीक हल तो नहीं होता, बट अगर उनकी कोई बात मन से सुन ले और दिल से सुन ले तब भी काफ़ी फ़र्क आता है। कोट होता है साइकेट्री और साइकोलॉजी में, when no one listens a person goes to a psychologist और ए psychiatrist। मतलब जब आपकी कोई मन की बात नहीं सुनता तो आप पैसे दे के भी चाहते हैं कि कोई आपके मन की बात सुन ले। नमस्कार। आ, हमारे क्लिनिक में एक 40 साल की उम्र की महिला आई जिनके अपने दो बच्चे थे, जिनकी उम्र लगभग आठ और छः साल के आसपास थी और उनके अपने हस्बैंड से नहीं बनती थी। जब डिटेल हिस्ट्री ली गई psychologist के द्वारा और मेरे मेरे द्वारा, तो ये पता लगा कि उनका एक हस्बैंड का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है, उनका आपस में सेक्स भी नहीं होता है। तो वो काफ़ी कॉन्फिडेंस में लो फील करती थी और उनको एक अजीब सी वीकनेस महसूस होती थी उनके हाथों में और टांगों में। इसके लिए उन्होंने न्यूरोलॉजिस्ट को दिखाया, नर्व कंडक्शन टेस्ट कराए, अपना vitamin D, vitamin B twelve, blood investigations, M R I, जो आप सोच सकते हैं उन्होंने वो सब कुछ करा दिया। छः आठ महीने बीत चुके थे और सभी चक्कर वो काट चुके थे। गाबापेंटिन और जो आप दवाई का नाम लें, पेन किलर और मल्टी विटामिन, वो सब वो खा चुकी थी। बल्कि जब उनका ब्लड टेस्ट कराया तो उनका विटामिन बी ट्वेल्व तो स्काई रॉकेटिंग हाई था हाई था, क्योंकि कई बार लोग इतना मल्टी विटामिन खा लेते हैं कि वीकनेस हो रही है, वीकनेस हो रही है, वीकनेस हो रही है। तो मैंने कहा दोस्त इसको ना देखो, लो डोज में एक एंटी डिप्रेशन की ज़रूरत तो है क्योंकि पाँच छः महीने बीत बीत चुके हैं, बट अगर आप मेरी सलाह मानो तो आप साइकोलॉजी का जो है इनको थेरेपी की ज़रूरत है, इनको कोई चाहिए जो इनकी बात को सुने समझे और उसमें कुछ राज और भी खुले कि उनके हस्बैंड का जो अफेयर था, मल्टीपल अफेयर्स थे, शुरू से रहा था। तो वो काफ़ी परेशान हो चुकी थी और वही मेरे को वर्ड बार बार यूज़ करना पड़ता है जो मैंने पिछले वीडियोज़ में भी यूज़ किया है कि ये प्रॉब्लम इनटॉलरेबल थी, वो टॉलरेट नहीं कर पाती थी कि उनके हस्बैंड का अफेयर चल रहा है और उनके साथ सेक्स हो नहीं पा रहा। इनसॉल्वेबल थी क्योंकि घर वाले साथ देते नहीं थे, वो होम मेकर थी, अपने पति को छोड़ नहीं सकती थी। इंटरपर्सनल थी because पति के साथ रहना भी था और नहीं भी रहना था, अगर नहीं रहना तो बच्चों को पाले कैसे। तो अब ये कई सिचुएशंस ऐसी होती हैं जिनका हमारे पास भी कोई सटीक हल तो नहीं होता, बट अगर उनकी कोई बात मन से सुन ले और दिल से सुन ले तब भी काफ़ी फ़र्क आता है। क्या फ़र्क आता है इसके बारे में बात करेंगे Sarika Bisaria ma'am.
Thank you sir. दोस्तों, जैसे सर ने बताया कि उनके पति और पत्नी की समस्या थी, जो उनको अचानक से सुन्नपन हो जाना, ठंडा लगना या काम ना करना, ये सारी चीज़ें जो थी और उनके सारे इन्वेस्टिगेशंस हो चुके थे। तो यहाँ पर पहले जो दो से तीन सेशन हुए थे वो उनके ही हुए थे और जब उनसे पूरी डिटेल में हिस्ट्री ली गई और उनको बताया, पूछा गया कि क्या ऐसी चीज़ें हैं कि आपको जो बहुत तकलीफ़ देती हैं, तो उन्होंने कहा सबसे ज़्यादा जो मैम मुझे तकलीफ़ देती है क्योंकि मेरी शादी को इतने साल हुए, मैंने अपना पूरा घर संभाला, मैंने अपनी अच्छी खासी वो पढ़ी लिखी थी, उन्होंने जॉब नहीं की, उनके दो बच्चे थे, वो टोटली अगर फाइनेंशियली, इमोशनली और सोशली पूर्ण रूप से वो अपने पति पर ही डिपेंडेंट थी। तो बोली अब बताइए, अब मेरे पति का जैसे जैसे मुझे मालूम पड़ता है कि कभी उनके मोबाइल चेक करके, कभी उनके व्यवहार से, कभी वो जाते हैं कि मैं टूर पे जा रहा हूँ, चार चार पाँच पाँच दिन नहीं आते हैं और मालूम पड़ता है कि अचानक से कि वो टूर पर तो दो तीन दिन के लिए गए थे, दो दिन कहीं गायब ही थे, कहाँ घूमने चले गए। मैंने कहा, बोले तो आप बताइए, तो मुझे बहुत बुरा लगता है कि मेरे पति के साथ तो ना मेरे आपसी संबंध हैं, ना ही वो कोई अपनी बात बताते हैं और मेरे साथ अच्छा व्यवहार भी नहीं करते हैं। यानी कि अच्छा व्यवहार मतलब, बोले मुझे सबके सामने बेइज्जत कर देते हैं, मेरी बिल्कुल इज्जत नहीं करते। कभी भी कहते हैं कि तुम्हारी पढ़ाई लिखाई किस काम की है, दो पैसे कमा तो सकती नहीं हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा इंसल्टिंग फील होता है। और ये भी मैं सह लूँ कि चलो मैं, सही बात है, मैं पढ़ाई लिखाई क्या, मैं पढ़ी लिखी हूँ पर मैंने कभी नौकरी तो नहीं की, ये भी बात मान ली। पर मैम बताइए आप कि मुझे कैसे ये मैं एक्सेप्ट करूँ कि मेरे पति किसी और महिला के साथ अपने संबंध बना रहे हैं, पर मुझे धिक्कार रहे हैं, बच्चों के सामने इंसल्ट कर रहे हैं, रिश्तेदारों के सामने इंसल्ट कर रहे हैं और परिवार का भी कोई ख़ास मुझे सपोर्ट नहीं है। मेरे सास, मैंने अपनी समस्या अपने सास ससुर को बताई, अपनी नंदों को बताई, परिवार के लोगों ने कहा भाभी, नंदों ने कहा भाभी हम क्या कर सकते हैं, आपको ये समस्या करनी होगी, आप, उन्होंने तरीके बताए कि आप तैयार हो जाओ, आप ये कर लो वो कर, मैंने सब कुछ किया पर कुछ भी हासिल नहीं हो पाया। फिर मैंने उनको बोला कि आप पति पत्नी दोनों की ही काउंसलिंग करनी पड़ेगी और आपसी संबंध आपके देखने पड़ेंगे, क्योंकि अच्छा अकेले आपकी इच्छा से तो सारी चीज़ें ठीक नहीं होंगी, तो आप अगली बार अपने पति के साथ आइएगा। उनके पति साथ में भी आए, लगभग 102 सेशन तो वो आए और उन्होंने बात सुनी, पर उन्होंने कहा कि मैम ये इनमें कोई बदलाव नहीं आ सकता और ये किस काम की हैं, पढ़ लिख कर कि इन्होंने क्या किया, कभी मेरी पैसों से मदद करी क्या, और हमारी सेक्सुअल लाइफ कौन सी अच्छी है, ये कोई उस तरीके का व्यवहार नहीं कर सकती जिस तरीके का मुझे चाहिए है, तो मुझे ऐसी कोई कपल काउंसलिंग की ज़रूरत नहीं है, जो करना हो वो आप इनको देखें और मैं एक अच्छा पति हूँ, मैं एक अच्छा पिता हूँ। और ये कह के वो उठकर चले गए।
यहाँ मैं उस महिला की आंखों में बहुत मायूसी देख रही थी, क्योंकि वो ना तो आर्थिक रूप से समर्थ थी, ना वो अपना घर तोड़ना चाहती थी, और उनके बच्चे, उनका परिवार, उनके मान मर्यादा, बहुत सारी चीज़ें उस फीमेल की दिल में थी जो वो काफ़ी दुख महसूस कर पा रही थी। तो मैंने उनसे कहा कि देखिए, जहाँ तक मुझे लग रहा है और आपके खुद से आपकी सिस्टर इन लॉ ने कहा है या सब लोगों ने कहा कि आप अपने पर ध्यान दीजिए, अपने को बिल्डअप कीजिए, आप अपने को बेहतर कीजिए और फिर आपके पति का निर्णय है। तो अब वो हमारे पास आती हैं, अपनी बात बताती हैं। शुरू में जैसे वो हफ्ते में आई, वीकली आई, फिर फिफ्टीन डेज़ पर आई, अब वो मंथ में आती हैं, अपना दुख शेयर करती हैं। मैंने उनको कहा कि खुद इंडिपेंडेंट बनिए, ठीक है फाइनेंशियल अब जो है नहीं है, लेकिन आप अपना खुद का सोशल सर्कल बनाइए, आप अपनी बात को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, आप खुद को अपने को मी टाइम दीजिए और अपने को भी खुश रखिए। बच्चे, पति, परिवार सब कुछ ज़रूरी है, पर स्वयं के लिए करना भी बहुत ज़रूरी है। तो उन्होंने कहा कि ये कैसे करूँगी? मैंने कहा आप धीरे धीरे अपने को बिल्ड कीजिए, मैं आपके यहाँ जो मदद कर सकती हूँ। बीइंग अ फीमेल मुझे बहुत बुरा लगा जब उनके पति ने सामने ही मुँह के कह दिया मेरे कि मैं इनके साथ कुछ और नहीं कर सकता, मुझे ये किसी भी तरीके का सुख नहीं दे सकती जिस तरीके का मैं सेक्स लाइफ चाहता हूँ या जिस तरीके का मैं इनसे चाहता हूँ, और अब करना सब बेकार है। शुरू में तो वो पहले हफ्ते में एक बार आती थी, फिर धीरे धीरे उनको समर्थ मिला, फिर वो पंद्रह दिन में आने लगी। अब वो एक से डेढ़ महीने में करीब आती हैं हमारे पास, अपनी पूरी बात बताती हैं, अपने दिल की बात करती हैं, जो उनको रोना होता है वो रो लेती हैं और आकर के कहती हैं कि मुझे यहाँ आना अच्छा लगता है तो मैं आपके पास आती रहूँगी। और मैं इसी तरीके से वो उनकी बात सुनती हूँ, क्योंकि उनको चाहिए कि कोई उनको गंभीरता से सुने, उनके दुख की बात सुने और उन्हें कोई जज ना करे। तो इस तरीके से वो हमारे पास लगभग से लगभग अभी पिछले पाँच से छः महीनों से कंटिन्यूस आ रही हैं।
हाँ दोस्तों, बहुत दुख के साथ कहना पड़ेगा, एक कोट होता है साइकेट्री और साइकोलॉजी में, when no one listens a person goes to a psychologist और ए psychiatrist। मतलब जब आपकी कोई मन की बात नहीं सुनता तो आप पैसे दे के भी चाहते हैं कि कोई आपके मन की बात सुन ले। तो इस सिचुएशन में हम कोई भी हल नहीं निकाल पाए, आई बी वेरी ऑनेस्ट। बल्कि मैं एक और केस भी डिस्कस करूँगा आपके साथ कि एक अंकल आंटी थे, उनको ऐसा कोई सिम्टम तो नहीं था, लेकिन उनके दो बेटे थे, एक अब्रॉड चला गया था, एक इंडिया में था, और अब्रॉड वाला उनको फ़ोन नहीं करता था, जो इंडिया वाला था वो भी उनको ज़्यादा पूछता नहीं था बिकॉज उनकी वाइफ से बनती नहीं थी, दोनों अकेले रहते थे। और मैंने एक पैटर्न नोटिस किया था, मैं नया नया था प्रैक्टिस में, मैम ने एक केस डिस्कस किया तो मुझे वो भी याद आया तो हर पंद्रह दिन बाद आ जाते थे और जो मैं दवाई लिखता था वो कभी खाते भी नहीं थे। तो मुझे समझ नहीं आता था ये क्या हो रहा है, क्योंकि मैं भी यंग था, नई नई प्रैक्टिस स्टार्ट की थी पीजी के बाद। धीरे धीरे मुझे रियलाइज़ होने लगा कि ऐसे काफ़ी लोग मेरे पास आने लगे, क्योंकि तब साइकोलॉजिकल सर्विस हमारे क्लिनिक पे होती नहीं थी। मैं भी काफ़ी फ्री होता था, दिन में मुश्किल से दो तीन पेशेंट होते थे, तो मैं भी बहुत अच्छे से सुनता था। सुनता तो मैं अब भी अच्छे से हूँ, बट ये है कि जब ज़्यादा सुनने वाला काम होता है तो अब दो तीन psychologist की टीम है, तो मैं वही काम करता हूँ जो मैं करता हूँ। तो मैंने ये रियलाइज़ किया कि ज़िंदगी में ना आजकल दिल से सुनने वालों की बहुत कमी हो गई है। बल्कि हमारा मन है कि हम लाइफ प्रिंसिपल करके एक नया चैनल स्टार्ट करेंगे जिसमें लोगों को लगता है कि टाटा अंबानी बनने से ही सक्सेस मिलती है, ऐसा नहीं होता। और इसके बाद सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो उनको दो गलत फहमियाँ होती हैं। एक, उनको लगता है कि पैसा सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है। अगर ऐसा होता तो ये महिला भी खुश रहती, पति ने पैसे की कोई कमी नहीं रखी थी, जो गाड़ी, जो गहना, जो सूट, जो चाहिए सब लो, कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं है, बट इमोशनल और सेक्सुअल कोई कनेक्शन नहीं। तो पैसा ही सब कुछ नहीं है, इसके अलावा भी ज़िंदगी में बहुत कुछ चाहिए होता है हमें। उसके बारे में हम दूसरे चैनल पे बात करेंगे। बट इसमें मुझे भी ये कहते हुए दुख होता है कि हाँ, कुछ लोगों को सिर्फ एक अनकंडीशनल लिसनर के अलावा हम कुछ नहीं कर पाते। हम भी असहाय हो जाते हैं एक लेवल पे आके, चाहे वो Psychiatrist हो या psychologist हो। After all we are also humans, और कभी कभार तो हमें भी दुख होता है इस तरह के केसेस को सुनते हुए कि हम भी इनटॉलरेबल, इनसॉल्वेबल इंटरपर्सनल रिलेशनशिप को डील कर रहे हैं कि हम उसको कोई भी अगर राय देंगे कि आप अपनी पर्सनालिटी बिल्डअप करो, वो ऑलरेडी राय दे चुके हैं, कहीं ना कहीं वो ट्राई कर चुकी है, उससे नहीं होता। तो कोई तो है जो सिर्फ सुन ले उसकी बात। तो इसीलिए मतलब ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट है कि सारिका मैम हर महीने उसकी बात सुनती हैं और उसका सेशन ज़रूर लगता है, और किसी को टाइम मिले या ना मिले। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है साइकोलॉजी का। और इस तरह के आप दोस्त बनाएं ज़िंदगी में जिनसे आप सच्चे मन की बातें कर पाएँ, क्योंकि अपने पति का अफेयर किसी ऐसी फीमेल को बताना जो मोहल्ले में हल्ला मचा दे, उससे तो बेटर है कि किसी ऐसे, या तो अपनी बहन से बात करें या अपनी माँ से बात करें, अपनी किसी फ्रेंड से बात करें। नहीं है तो बेटर है एक प्रोफेशनल से बात करें। हम मुझसे कुछ और ज़्यादा बात नहीं हो रही है तो इसको यहीं एंड करेंगे। Thank you friends.